गाजा में इसराइल और हमास के लड़ाकों के बीच भीशन जंग चल रही है एक तरफ इसराइली एर फोर्स जमीन आस्मान और समुद्र से गाजा में लगातार आग बरसा रही है तो वहीं दूसरी तरफ हमास के लड़ाके गाजा में खंडर पड़ी इमारतों में छिपकर आईडियफ को निशाना बना रहे हैं और अब इसी कड़ी में अलकासिम ब्रिगेड ने एक नया वीडियो जारी किया है जिसमें उसने गाजा के आस्मान में मुझाहिदीन ब्रिगेड के साथ मिलकर इसराइली एरक्राफ्टों को मिसाईलों से तबाह करने का अद़ा वा किया है वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे अलकासिम ब्रिगेट के लड़ाके लगातार इसराइली एरक्राफ्ट्स और ड्रोन को सैम सेविन मिसाइलों से निशाना बना रहे हैं हाला कि मिसाइल दागने के बाद वो अपने टार्गेट पर लगी या नहीं इस बात की पुष्टी इस वीडियो में नहीं हुई है इसके अलावा पश्चमी जबालिया में अलकुज ब्रिगेट के लड़ाकों ने इसराइली सेना को घेरा हुआ है यहाँ पर अलकुज और मुजाहिदीन ब्रिगेट के लड़ाके मशीन गन से इसराइली सेनी को पर ताबर तोड फाइरिंग कर रहे हैं वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे दूर खड़े इसराइली सेन निवाहन पर अलकुज के लड़ाके घात लगा कर हमला करते हैं इन लड़ाकों के हाथों में मशीन गन होती है जिससे दना दन फाइरिंग हो रही है इस वीडियो के अलावा खान यूनिस चहर का एक और वीडियो सामने आया है जिसमें अलकुज के लड़ाके एक के बाद एक इसराइली टैंक को और सेन निवाहनों को निशान अबना रहे हैं आगे इस वीडियो में इसराइल के तीन सैनिक दूर खड़े दिख रहे हैं जिन पर अलकुद्स के लड़ा के हमले कर रहे हैं अलकुद्स का दावा है कि उसने ये हमले इसराइली सेना की सप्लाइ लाइन और पोजिशन्स पर किये हैं अलकुद्स ब्रिगेड का दावा है कि इन हमलों में उसने इसराइली सेना के 15 अधिकारियों और सैनिकों को निशाना बनाया है जो एक घर में पनह लिये हुए थे अलकुद्स का कहना है कि उसने ये हमला दक्षणी गाजा के खान यूनिश शहर के हाउज इलाके में किया है और उसका हमला एकदम सटीक रहा यहां तक कि उसके लड़ाकों ने इसराइली सेनिकों के चीखने चिलाने की आवाजे तक सुनी है यहां तक सुनी है